आदर्श राजा वो है जिसके तन, मन और आत्मा तीनो द्रिण हो तीनो द्रिण क्यों यदि राजा तन से दुर्बल हुआ तो ना संभाल पाएगा आपनी सेना को ना सिमाओं को और यदि उसका निर्बल और अस्थेर हुआ मन तो पराजित होता रहेगा वो अपनी ही चिन्ताओं से और उसकी आत्मा निर्बल हुई तो कैसे सबल करेगा वो अपनी निर्बल प्रजाग देखो वच्ष नियती तो यही कहती है कि अधिक पाना है और अधिक पाने के लिए बहुत खत्रा उठाना पड़ता है कुछ लोग खत्रा नहीं उठाते हैं जीवन जैसे चल रहा है बस जीते चले जाते हैं पर जो प्रगति करना चाहते हैं उपर उठना चाहते हैं जो कुछ उनके पास है उसे दाओं पर लगाने से नहीं डरते संभावना है कि हार जाएं वे, कुछ ना कर पाएं वे, पर ये जो कुछ कर दिखाने का प्रयास है, यही उन्हें औरों से अलग बनाता है, भले ही वे हार जाएं, पर ये संतोष उनसे कौन चीन सकता है, कि उन्होंने कुछ अच्छा कर दिखाने का प्रयास तो किया, वैसे मैं इस चनौती का निर्नय करता हूँ इसलिए तुम्हें इसमें बेइमानी का कोई भे नहीं होना चाहिए मैं क्या चीन सकता हो इससे ये तो तुमने देख लिया पर मैं इसे क्या दे सकता हूँ ये नहीं देखना चाहोगे मां से दूरी का दुख सहकर यदि ये तक्षशिला में भावी मगत पती होने की योगेता प्राप्त कर लेगा तो कितनों के दुख मिटाने वाला बन सकता है ये कितनों के काम, कितनों का भला, क्या कुछ नहीं कर सकता है और फिर अखंड भारत का समराट बन गया तो अपने साथ साथ अपनी मां का नाम भी इतिहास में अमर करतेगा ये सुख भला मिल सकता है हर किसी को नहीं, पर समय से पहले व्यर्थ कालपनिक सोच मूर्खता होती है वच्ष अभी इसकी तीसरी परीक्षा हुई कहा है उसे तो हो जाने दो गुरुदिव, पता नहीं क्यों मेरा मन कहता है कि ये बालक अवश्य जीतेगा जब स्वतंत्रता के लिए आत्मा को पेचने का प्रश्न सामने आएगा तब ये क्या करता है देखते जोश अच्छा है वच्ष किन्तु स्मरन रहे बड़े बड़े योद्धा मात खा जाते हैं जब वो जोश में होश खो बैटते हैं योद्ध का पहला नियम है अपना योद्ध चुन्ना सीखो कब, कहां और किस से योद्धनिती कहती है कि वार सदैव अफसर देख कर ही करो मुक्ती तश्रीगरी मिलेगी चंद्रगुत किन्तु ध्यान रहे ये कागरताब बनी रहे कटिन पत पर चलने पर कई बार धैरे तूट जाता है रदय विचलित होने लगता है और कई बार तुम स्वेम से प्रश्न पूझ बैठोगे पर तुम्हारा ध्यान सदैव लक्षे पर बना रहे फिर वो चाहे तुमसे कितना ही दूर क्यों ना हो मुझे द्वनी बेदन सीखा सके एक मार्ग है जो कुछ भी तुम सीखो इतना मन लगा कर सीखो की आधी धीरा तुमसे प्रभावित हो जाए जिससे संभावना बन सकती है उनके शपत तोड़कर तुम्हें सिखाने की युदि तुम मिकागर कित हो सको अपने शरीर के साथ-साथ अपने मन पर भी अधीकार कर लो तो एक साधारन शरीर भी असाधारन कारे कर सकता है चाहे जितनी पीडा हो युदि तुम्हारा मन उस पीडा को माने ही ना दूँ रितिहास में ऐसे कई वीरों के विवरण है जिनका सर धर से अलग हो गया किन्तो वो युद्ध में लड़ते रहे रक्त की अंतिम बून तक लड़ते रहे उन्य उद्धाओं को गरवान्वित करो बता दो उन्हें की अब तुमने संभाला है उनका उत्तरदाइत निद्रा भोजन भोग भै ये नर पशु समान ज्यान अधिक इक नरन में ज्यान बिना पशु जान चंद्रकुप्त पृत्वी पर कई जीव मनुष्य से अधिक शक्ति शाई थे गाए बैल शेर हाथी सभी मनुष्य से अधिक बलवान थे किन्तो राज किसने किया पृत्वी पर मनुष्य ने कैसे बुद्धी से तुम्हे भी बुद्धी से लड़ने वाला योध्धा बनना है चंद्रकुप्त यदि तुम अपने लक्ष को पूरी एक आग्रता से प्राप्त करना चाहोगे तो आत्मिक बल्वो वो कर दिखाता है कि साधार लोगों को ये असंभव लगता है एक महान युद्धा की क्या पहचान होती है चंद्रकुपत जो ही वो युद्ध में जीते विजे उच्समों में अपना समय कमाएं पिन अगले लक्ष को प्राप्त करने की योजनाओं में लग जाए वीर यात्रा पिछले पंदरा वर्षों से आज तक इस यात्रा को कोई पूरा नहीं कर पाएं किन्तु तुमें ये यात्रा सफलता पूरवक पूरी करनी है चंद्रकुपत इन में और तुम्हारे कवच में क्या अंतर है तो फिर इस कवच का और इस वीर यात्रा को कोई मात्व नहीं अचारे मूले यात्रा का है यात्रा में मिली वस्तु का नहीं मैं कुछ समझाने ही अचारे यही समझाने के लिए मैंने तुम्हें यहां बुलाया है चद्रकू व्यक्ति को जब आगे बढ़ना होता है तो सबसे पहले वो अपना लक्षे तै करता है और जब व्यक्ति लक्षे की और बढ़ता है रा पर निकल पढ़ता है तो मार्क उसे सिखाता है समारता है बनाता है और यही अनुभव उसकी पूझी होते है मार्क पर चलकर लक्षे तक पहुँचा जाता है और मिलने वाली वस्तु मात्र सांकेतिक उपलब्दी होती है चंद्रकुप्ति वस्तुक उपलब्दी होती है मार्क में मिली सीख रहा में आई हर अरचन को सुलझाते सुलझाते जो वो हो जाता है वो यात्रा से पहले वाले व्यक्ति से बड़ा व्यक्ति होता है इसलिए जितनी दुर्गम होगी यात्रा उतना ही निखरेगा व्यक्ति जैसे विजे यात्रा पर जाने से पहले तुम घबरा रहते तुमारे भीतर जिजग थी तुम्हें नहीं रखता था कि तुम तल का नित्रत्व कर पाऊगा तुम्हें ये भी नहीं रखता था कि तुम हर बाधा को पार कर पाऊगा किन्तु तुमने ये सब किया और जो किया उस उपलब्धी का प्रतीक है ये कवच किन्तु क्या ये कवच तुम्हें अजय बनाएगा नहीं जंद्रकुट ये कवच एक वस्तू मात रहे मैत्वपूर्ण है इस कवच के पीछे चुपा विश्वास इस विजे यात्रा से मिला तुम्हारे व्यक्तित्व को निखा रहे यही बनाएगा तुम्हें अजय अचारे तो क्या अब मैं अपने माँ को चुडानी जा सकता हूँ इस पर चंद्रकुट यह कवच एक वस्तू मात्र है मैत्वपूर्ण है इस कवच के पीछे चुपा विश्वास इस विजे यात्रा से मिला तुम्हारे व्यक्तित्व को निखार यही बनाएगा तुम्हें अजय फिर कवच के लिए जो कथाय प्रचलित्थी वो सारी मित्यां किनकी थी वो कथाय उन महानियों द्धाओं की जिनकी महानता ने उनके कवच तक को इतिहास बना दिया तो बड़ा कौन हो तो वो कवच वो व्यक्ति या वो युद्धा या विकार वे महान युद्ध जिनसे वो इतिहास में अमर हो गए वो व्यक्ति या वो युद्धा वो लिख चुके हैं अपना इतिहास तुम्हें अपना इतिहास अभी लिखना है जीने की इच्छा ही हमारी शक्ति है जब जीने की सच्ची चा मन में हो दब मृत्यू को कठी नहीं नहीं असंभाव मान मातर जीवन जीवन और हर मूले पर जीवन यदि मन में इसके अतिरिक्ट कुछ ना हो तो दुर्बल से दुर्बल व्यक्ति भी सासी बन सकता है तुम यह कह सकते हो कि यह लड़ाई तुम्हारी नहीं है कौन सी लड़ाई लड़ाई अपनी या उनकी जिन्हें तुमसे आप एक्षा है जो निर्बल है जंद्रकुप जब व्यक्ति के समग दो रहा आता है जब एक मार चुनना होता है तब उसका चुनाव दर्शाता है कि वो क्या है कैसा है जब भी कोई निर्बल एक पार कर लो तो पलट कर मत देखो क्योंकि पलट पलट कर पीछे देखने वाले इतिहास नहीं बदाते इन सभी काउवालों के ब्रांच जा सकते तो असा भलता से सीखना यावश्चक होता है चंद्रकुप किन्तु हर बार त्रोटी नई होनी चाहिए यदि तुम त्रोटी तोहरा रहे हैं तो समझ लो कि कोई चूक अवश्य हो रही है असा पलताओं जीवन में बड़ा महत्व होता है यह तुम्हें विनम्र बनाती है शत्रुतक का आदर सिखाती है बस असा पलताओं से सीखने की चाह होनी चाहिए इस असा पलता को भी सीखने का एक और अफसर मानो इस असफलता से मुझे क्या सीखना चाहिए जायरे जब भी कोई योजना बनाओ और यदि वो सफल हो जाए तो क्यों उससे बाहर कैसे निकलोगे इस पक्ष को सदय वियाद रखो नेत्रत्व क्या होता है शत्रू या विपरीद परिस्तितियों के प्रती मन में उनका सम्मान होना एक अच्छा राजा वो नहीं जो आगमन करना जानता है एक अच्छा राजा वो है जिसे पीछे हटना भी आता है उन्हें संगटित होने के लिए समय जुटाना भी आता है पीछे हटने में कोई लज्जा नहीं यदे दिन नए उत्सा से लड़ता है यही तुमने आज किया चंद्रका गुरुकुल का हर पाठ होता है पूर्मिरधारित हर प्रश्ण भी हर प्रश्ण का सही उत्तर भी पढ़ाने से पूर्व जानता है गुरु की उसे क्या पढ़ाना है और विद्ध्यारती के पास हर समय उपलब्द होते हैं ग्रंथ इन्तों जीवन में कुछ भी पूर निर्धारित नहीं होता ना प्रश्ण ना उत्तर ना सहायता के लिए गुरु ना ग्रंथ जीवन में हर प्रश्ण के एक से अधिक संभावित उत्तर उचित उत्तर चुन्डा है बिना किसी सहायता के जब तुभारे समक्ष एक से अधिक विकल्ब और निर्णे लेना कठीन हो रहा है विकागर चित होकर ध्यान लगा कर अंतर आत्मा को सुनने का प्रयास कर लो अंतर आत्मा के संकेत जियती को सुरूप देते हैं निराशावादी द्रिष्टी कोन ही फ्यला दी इस से बचना चाहिए सदैव सकारात्मा ही सोचना चाहिए मैं चाहता हूँ सकारात्मक सोच सबसे योजना मात्र कल्पना भी लगे तब भी उस पर विश्वास करूँ और उसे सच बना दिए हर बड़े कारेश से पहले उसका सपना दिखा जाता है और फिर उसे मूर्त रूप दिया जाता है मात्र इच्छा शक्ति बस यही एक मूल मंत्र है हर सपलता के पीछे इच्छा कर दड़ता से चाहो और फिर उसके लिए मर मिटे विजे सदा तुम्हारा वरण करें फर सकते हैं अती बुद्धिमान क्या होता है सामान ने बुद्धी चातुरे से कुछ अधिक संकट में बुद्धिमान नहीं वो बचेगा जिसमें अनुकूलन की क्षमता अधिक हो जिसने स्वेम को परिस्तितियों के अनुरूप ढाल लिया हो वो ही संकट से बच पाएगा और यही सार्वुभामिक नियम है यह अवसर है पुनर जनम का देश के हित में एक शात्र धर्म से मर मिटने का अवसर है यह फिर जीने का अवसर है यह गौरव जो मिट चुका है देश का उसे पुने पाने का अवसर है यह मातर भूमी को नमन कर सके इस लाइक बनने का अवसर है एक नए नव निर्मान का अवसर है निर्णे आपको लेना है चाहें तो आप सब अपनी पराजे के साथ जीवन भर सर जुका कर पशुवत जी सकते हैं या फिर अपनी मातर भूमी के लिए अपना सर्वस्व नियोच्छावर करने के महा अभियान में मेरा साथ दे मेरा सदा पराजे की अनित्यता में विश्वास रहा है अनित्य होती है पराजे लटी चाहे तो फिर से प्रयास कर सकता है विजय के लिए जब वो मन्द से पराजे को स्विकार करता है तब वो होता है पराजित कई बार मन्द से पराजे को स्विकार करने वालों हार से हताश होने वालों इस बात का पता ही नहीं होता कि जब उन्होंने साहस छोड़ा तब वो विजय के कितने निकट थे हर पराजे विजय यात्रा के मार्ग में आने वाली एक अनुभव मात्र होती है ऐसा अनुभव जो हमें कुछ और सिखाता है हमारी कमियां हमें बताता है हमें विजय के और निकट ले जाता है इसलिए यवनों से मिली पराजे को भुला दीजिए आईए मिलकर एक बार फिर हम सब एक और प्रयास करते हैं मिलकर किया हुआ प्रयास कभी व्यर्थ नहीं जाता है मिलकर आज हम अपना अपने देश का एक नया इतिहास रच सकते हैं एक नया समाज गढ़ सकते हैं नियती के लिखे तक को बदल सकते हैं आज हमारे समक्ष जो अफसर है ऐसा अफसर भग गिशालियों को ही मिलता है अपनी मातर भूमी को विदेशी आकरमनकारियों से मुक्त करवाने का अफसर अपने रिन से उरिन होने का अफसर अपने राश्टर के नव निर्मान का अफसर अपने गौरव को पुनहे पराप्त करने का अफसर अपनी मातर भूमी के लिए मर मिट जाने का अफसर तो आईए अपनी मा की लाज बचाएं मिलकर इन विदेशियों को मार भगाएं ने ने आपको लेना है योजना में मात्र लक्ष निर्धारन महत्वपूर्ण नहीं होता महत्वपूर्ण होता है वो प्रयास जिससे लक्ष प्राप्त किया जाता है चंतित नहुँद निन्यानवे प्रतिश्यत यही संभावना है कि महराज पूरू और कैलिस्थनीज दोनो असपल ही होंगे इसलिए एक और विकल्पिक योजना है मेरे पास क्रोध के उन्माद में नहीं होता है समस्या का निदान किन्तु शांत चित हर समस्या का हल ढोड़ सकता है एक बात सदैव समरन रखना चंद्रकुत कोई भी नियती जनित समस्या मानविये क्षमताओं से बड़ी नहीं है समस्या मात्र इतनी से है कि अधिकतर लोग कठिनाईयों को केवल देखते रह जाते हैं किन्तो कुछ लोग कठिनाईयों के बीच रहकर भी अपने लक्षे को प्राप्त करने की शमता रखते हैं इतिहास में केवल उन्हे का नाम लिखा जाता है जो विशम से विशम परिस्थितियों में रहकर भी अपने लक्षे को द्रिश्टी में रखका द्रिश्टी में रहकर जाता है असंभव दिखने वाला निर्ने होता क्या है एक ऐसा कठिन निर्ने जो लिया जा सकता है इसलिए चाहे जितना असंभव लगे निर्ने लोग क्योंकि समस्या को अर निर्ने से खींचोगे तो समस्या तुम्हें खा जाएगे निर्ने लेने में साहस करो फिर देखो इतिहास तुम्हारा नाम कैसे अमर बना देता है एक सलल नियम है चत्रकुत समस्या तुम्हें समाप्त करे उससे पहले समस्या को समाप्त कर दो जड़ से मिटा दो ताकि वो अपना सरी नाउट सबसे बड़ा शस्त्र मनुष्य की बुद्धी और उसका विवेक होता है एक बुद्धी मान युद्धा अपने बुद्धी चातुर्य और विवेक से किसी भी युद्ध में विजई हो सकता है फिर परिस्तितियां चाहे कितनी ही विशम क्यों ना हो शासन के लिए सभी मनमाने अधिकारों का केंद्र नहीं हो सकता क्योंकि मेरे विचार से राजा को एक निश्चिस समय के लिए शासन मिलना चाहिए जीवन भर के लिए नहीं इसलिए एक राजा को अपने लिए अपने परिवार अपने वंच की महिमा के लिए या अपने समराज्य की मान सम्मान प्रतिष्टा के लिए समय नहीं गवाना चाहिए क्योंकि यदि राजा प्रजा की भलाई के लिए कारे नहीं कर रहा है प्रजा के जीवन सतर के विकास के लिए कारे नहीं कर रहा है तो प्रजा के लिए क्या उप्योगिता है उसकी मैंने तुम से कहा था ना कि चानक के बहुत गुणी है एक राजा का शासन तभी तक तर्कसंगत है जब तक वो प्रजा के हित में है अन्य था उसका कोई अर्थ नहीं कोई और चित्ते नहीं तो फिर आपके विचार से एक राजा की सही भूमिका क्या होनी चाहिए एक राजा को सबसे पहले अपनी प्रजा के लिए सुशासन स्थापित करना चाहिए एक मूल मंत्र है बाउजन हिता है बाउजन सुखा है किसी भी योधा के लिए युद में सबसे महत्वपून्श शस्त्र होता है गती किसी भी युदा के लिए युद में सबसे महत्वपून्श शस्त्र होता है गती शत्रो की शितलता का अपनी गती से लाब उठाओ अनपेक्षित चैली अपनाओ उसके आसुरक्षित भाग पर आकरमन करो आमने सामने के युद में शत्रो की गती को पहले समझो और फिर चौकाने वाली गती से उसे पराजित करतो कुछ महत्वपूर्ण बाते हैं और परिस्तितियों के अनुकूल शीगरता से घल जाओ यहीं विजय के कुण्जी है और युद में मृत्यों के लिए सदा तया लओ जिस घड़ी तुमें लगे कि अब कोई मार्क नहीं बचाओ उस्तो मैं उनका समान करो जिनके लिए तुम जी रहे हो नहीं पाता हूँ मैं जब भी कोई योजना बनाता हूँ तो उसकी सफलता को लेकर संच्छे मेरे मन में भी रहते है मैं योजना की परिकल्पना को अनुभव और अंतर दिश्टी के साथ सोचे समझे संभावित संकटों का ध्यान रखते हुए कारे में लाने का प्रयास करता हूँ किन्तु कारे की सफलता योजना, भाग्य और अंतर आत्मा के स्वर के मिले जुले असर से तैह होती है कारे की सफलता में इन तीनों की बराबर की भूमिका होती है सफलता के लिए अर्जुन की तरह हो पाना उचित रहता है मातर लक्षे की और त्रिश्टी और कहीं नहीं तो मैं सचमच आपकी साहता कर पहूँगा एक शिक शिक का मैं तो समझ नहीं पा रहे तो इस अभियान में क्या साहता करोगे मेरी माना कि एक साहसी योद्धा एक योद्ध जीत कर दिखा सकता है किन्तु एक शिक शक किसी साधान जन को उस योद्ध को जीतने के योग के बना सकता है किसी वी योद्ध को जीतने के लिए चुनोती उस युद्ध के लिए अच्छे युद्धाओं को ढूनने में नहीं चुनौती है साधान जन को युद्ध का कारण बताकर उन्हें आसाधान बनाने में जो एक शिक्षक ही कर सकता है तुमसे बिना कोई मूले लिए एक सीख देता हूँ जिसकी मुझे लगता है आवश्यक्ता भी है तुम्हें अपने विचारों को वश्मे रखो चोकि यही तुम्हारी वानी बनेंगे अपनी वानी को वश्मे रखो चोकि यही तुम्हारा कर्म बनेगी अपने कर्मों को वश्मे रखो क्योंकि यही तुम्हारी आदत बनेंगे अपनी आदतों को वश में रखो क्योंकि यही तुम्हारा चरित्र बनेंगी और अपने चरित्र को वश में रखो क्योंकि इसी से तुम्हारा भाग के बनेगा और सुग्दा उन्हें कैसे जगाए जाए आचारे एक निराशावादी को हर अफसर में एक कठिनाई दिख जाटा है और एक आशावादी को हर कठिनाई में एक आफसर दिख जाता है भागे के सभी अफसर हमारी आत्मा में सुष्ब तorousफा में होते हैं तो मैं बस उचिझ समय की प्रतीख्षा कर दीए मैं किसी युद्ध में उलजना नहीं जाता किंटो मगज जैसे समराज्य में यदि हम उनसे बिना लड़े अपने आपको बचा नहीं पाए ऐसे में मगज से सीधे युद्ध के अतिरिक्त हमारे समक्ष और कोई विकल्प नहीं बचता इस युद्ध का सबसे बड़ा संक्ष सबसे बड़ी समस्या है हमारे अंदर बैठा भै अग्यात सिथ है जो अतारकिक है क्योंकि अग्यात जैसी बात होती ही नहीं है बाते मात्र कुछ समय के लिए हमसे छिपी हुई हो सकती है कुछ समय के लिए हो सकता है कि हम उन्हें समझ न पाण तो इससे भै क्यू पाले मन दो ये तो संकेत है इस बार कि चलो शत्रों के समर्थे के बारे में और जाने और जाने और जाने अपने हर संची हर दुविधा को एक और रख दो चादी कभी किसी और के लिए जीने का प्यास बना किसी और की दृष्टी में अच्छा बनने की चेश्टा में हम अकेले आएगे अकेले ही जाएगे जैसे कर्म करेंगे वैसे ही फल पाएगे जो बीद गया उसे भूल जा जो कर रहे हो उस पर विश्वास रखो जो होगा उसके चिंता छोड़ दो बस तुम्हें मात्र अपने कर्म कर ले पुरस्केट करने का कर्म नियती का है करेगी अच्छे कर्म अच्छे ही फल लागे मैं गाथा सुनाता हूं तो एक बाद मार्ग में एक विशैला बिच्छु देखा जो नदी के पानी में दूग रहा था ब्रामन उसे बचाने के लिए पानी से बाहर निकाल लेता है बिच्छु उसे डंक मार देता है ब्रामन को पीडा से तवप उस बिच्छु को छोड़ना पड़ता है जो पानी में फिर से ज़ता है उसे मरता देख प्रामन उसे पानी से बाहर निकाल लेता है बिच्छू फिर से उसे डंक मार देता है प्रामन के निकट खड़े शिश्य ने विसमेथोकर उससे पूझा गुरुबर आप इतने ज्यानी हैं यह जानते हुए कि बिच्छू की प्रवित्ती डंक मारने की है आप उससे खेल रहे हैं ब्रामन का मैं उसे मरने से बचा रहा हूँ शिश्य ने फिर कहा किन्तो वो एक बिच्चू है वो आपको फिर भी डंक ही मारेगा तब ब्रामन ने का यदि वो एक बिच्चू होकर अपनी डंक मानने की प्रवित्ती नहीं छोड़ सकता तो मैं एक मानन उसे बचाने की प्रवित्ती कैसे छोड़ सकता आचारे आचारे आप सदैव यू खुले में साथ-साथ पैदल गुमने को इतना महत्व क्यों देते हैं प्रत्वी आकाश वन मैदान जील, नतियां, पहाड और सागर ये सब हमारी श्रेश शिक्षक होते हैं हमें इनसे पुस्तकों से भी अधिक सीखने को बिलता है बस हमें सचेत होकर इनके बीच खुमने की आवशकता होती है दूसरे सब जब युत में आकंठ ढूबे हो तब तुम्हारा अपने वाता वरन को लेकर ग्यान तो मैं ऐसे अस्तर शस्तर प्रस्तवत कर सकता है जिसके तुम कल्पना भी नहीं कर सकते और जब तुम बचने के लिए छट बटाते हो तब तुम्हारा ये प्रकृति का ग्यान तुम्हारा रक्षक बन जाता है मैं कुछ समझा नहीं आजा पेड़ों को जानकर हम धैरे का अर्थ समझते हैं घास को जानकर हम बने रहने का हट समझ पाते हैं प्रकृती में हर वस्तू के होने का एक अनूठा कारण होता है यदि तुम इन सब की विशेष्टाओं को जानते हो तो तुम सदैव शत्रू से एक हाथ आगे रहते हो पसीने की एक बून बहुत सा व्यर्थ का रख्थपाद बचा सकती है कोई भी बड़ा कारे करने के लिए मात्र उचित योजना ही आवश्यक नहीं उस योजना में संपूर्ण आस्था की भी आवश्यक्ता होती है योजना यदि अच्छी है तो उस अभियान को पूरा करने वाले निर्ने भी अच्छे होंगे इसलिए गुणी जन कह गए अच्छी योजना है असंभव दिखने वाले स्वपनों को भी जिवन्त बना सकते विजय के लिए जीतने की मात्र इच्छा प्रयाप नहीं होती है विजय के लिए की गई तैयारी है अधिक महत पूर होती है विजय यू ही कैसे मिल जाएगी विजय ही तो हर कोई होना चाहता है किन्तो विजय होने के लिए हर कोई समुचित तैयारिया नहीं करता है जीतने के लिए की गई तैयारिया जीतने की इच्छा शक्ति को और दिर्ण करती है एक बार युदारम हो गया तो जीतने के लिए तैयारियों का समय बीच जाता है चलते युद्ध में, आप युद्ध करेंगे, यह उसे जीतने के लिए आवश्चक तैयारियों, युद्ध, युद्ध के लिए की गई तैयारियों का अंतिम चर्ण मात्र होता है, जिसका निर्ण है, उसके लिए की गई तैयारियों द्वारा ही निर्धारित होता है, इसलि कि यह जो के निर्भने सेनिकों की संख्या सी नहीं निकलते हैं कि यदि तूम अपने शत्रू को जानते हैं तुम स्वय को जानते हॉ तो तूम्हें ड्म के परेणामों से भेभीत होने की आवेशकता नहीं, नहीं तो यदि तुम ना तुस्वैंब को जानते हो, ना ही अपने शत्रू को तो तुम्हें विजे के साथ पराजे के लिए सदैफ्त पर रहना चाहिए। और यदि तुम स्वैंब को भी नहीं जानते हैं, चत्रु को भी नहीं जानते तो तुम्हें हर युद में पराजे का मुक देखना पड़ेगा तुम्हें समझदारी ग्यान में नहीं कलपना शीलता में होती है और आज के युद का भविश्य में आपने शिश्य की कलपना पर छोड़ता हूँ दूपते हुए बेड़े से जीवित कैसे बचकर निकला जाए किसी चूहे को सिखाना नहीं पड़ता विजय श्री उनीक अवरण करती है जो कोई भी मूले चुकाने के लिए सदैव तत्पर्म इसलिए एक अच्छे योधा का अंकलन बहुत सरल होता है उसे किसी भी विप्रीत परिस्तिती में छोड़ दो वो वहां से विजयता बन कर ही लोटेगा जो मेरा शिश्य करेगा आज अखंड भारत का निर्मान करना है कई योजनाएं बनानी है जल गया नहाथ कैसा मुरख है तू इतनी सी साधारन बात भी नहीं समझता तरकारी का पात्र गरम है तो किनारे किनारे सिखा अब तू बीच में हाथ डाल देगा तो हाथ तो जलेगा न मुरख साधू ऐसी वेभारिक शिक्षा पुस्तकों से नहीं एक मा से ही मिल सकती है अब समझाई मुझे मेरी भूल सीधे पाटली पुत्र में हाथ डाल दिया हाथ तो जलना ही था पहले आस-पास परिदी के क्षेत्रों में डालना चाहिए था किन्तो हम अपनी असभलताओं से सीखेंगे पहले पाटली पुत्र के बाहर छोटे-छोटे राजियों को बनाएंगे अपना लक्ष फिर एक चक्रव्य बना घेरेंगे उसे फिर अंत में करेंगे पाटली पुत्र पर आक्रवन पहले परिदी फिर के एक राजा को सदैव बुद्धी से शासक और मन से साधान परजा का हित्याशी बने रहना चाहिए राजा वो व्यक्ति होता है जिसे भोजन के हित में सामाजिक संतुलन बनाए रखने के लिए चुना जाता है परजा ही अपने लिए एक राजा को जुनती है इसलिए एक सच्चा राजा वो होता है जो अपनी प्रजा के हितों के उत्तरदाइत्वों का वहन करता है उसके लिए प्रजा की सेवा और सम्मान उसके जीवन से अधिक प्रिये होते हैं उसके लिए कठिन और अपेक्षित कार अपनी साधान प्रजा में से किसी सर्वशेष्ट को चुनना नहीं अपेतू, उन साधान व्यक्टियों में से किसी एक को सर्वशेष्ट बनाना होता है एक राजा के लिए सबसे बड़ी चुनोती होती है पूरे देश को सफलता और सम्म्रधी के महान लक्षे को प्राप्त करने के लिए ना केवल उन्हें प्रिरीत करें अपेतू, प्रजा के लिए ही उन्हें प्राप्त करके भी दिखाए एक राजा को उसकी सेना अमर नहीं बनाती और ना ही उसका धन वैभाव उसे अमर बनाते हैं, उसके बनाय हुए मित्र उसके की हुए भलेकार है, उसकी अरजित की हुई सद्भावना और सत्तिनिष्ठा एक योग्य राजा कभी अपने शत्रूं से नहीं डरता अपी दोशत्रू स्वैम एक राजा से डरते हैं और एक कुशल राजा वो है, जो इसी डरका अपने लाब के लिए प्रयोक करने में सक्षम होता है और बुद्धिमान राजा वो है, जो राजा का करतव्य निभाते हुए भी, ये कभी नहीं भूलता कि वो एक साधान व्यक्ती ही है, जैसा कि प्रया में एक साधान व्यक्ती होता है ये व्यवस्ता ही है, जो किसी को राजा तो किसी को प्रजा बनाती है और ये व्यवस्ता कई छोटे छोटे साधान जनों से बनती है इसलिए राजा जो करे जो सोचे तो साधार्ण जनों के हित में प्रजा का विश्वास और समर्थन एक साधार्ण राजा को असाधार्ण शक्तिशाली और लोकप्रीय राजा बनाता है और जब भी राज सिहासन पर बैठो एक बात सदै वियाद रखो जब तक बहुजन हिताय बहुजन सुखाय वाले नीती पर नहीं चलोगे सिहासन पर बने नहीं रह पाऊगे राज सिहासन की शक्ति लोक हित में चिपी है अन्याय और प्रिष्टा चार पटी का राज नहीं चल सकता पोचन देता हूं आचारी मैं सदैव आपकी अप्यक्षाओं आपर ख़रा उतरने का प्रयास करता रहूँगा हमारा कार यह हो जाएगा हर महान जीत के मूल में होता है लगातार सचेत रहना हर संभावित समस्या का पहले से आंकलन करपा उन्हें समय रहते समझ कर नए नए हल ढूंदा सब कुछ छोटी छोटी बातों को ध्यान से पूरा करने पर निर्भर करता है चारित साधारन सिभूल कर सकती है सारा अभिहां चौपट इसलिए तुम नायक अपने उत्तरदाई तुसे कभी मूह नहीं मोडता जैसे सफलता का सारा शे अभिहां के नायक को जाता है वैसे ही एक सच्चे नायक को ता सफलता का सारा शे अपने सर लेकर यह मानना चाहिए कि उससे भूल हुई है तुटियां हुई जैस नायक में अपनी पराजय स्विकार करने का सास नहीं है उसे नायक के लाने का कोई अथिकार नहीं करने अचे कैने का में तुटिया आपकर दीकि को सफलता के खेरेट चेरेट मारघॉवावरूथ पासना ओधनतेरे और काम हो आमार भाग मात मात कर प्रयास चाहे तू हसने किन तू आखे हो कर प्रयास राध ही दिन निकलेगा प्रसू उच्छत तूर श्टिछ भाज भाज कर प्रयास सेंहाब है ठीटा ही साग है कि अ कि पिशने को पिशने को पिशने को फीड़ा हिस्स सुख्यूद्छ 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 तारी जीटे जीटे है हाद बागमद करप्यास भागमद कर प्रयास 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 पागुबाद, पागुबाद! पागुबाद, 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 प झाल